Hello everyone, welcome back to A online solution. आज हम लोग संस्कृत का very very important VVI objective सवाल पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे मैं आपको ऑल संस्कृत का ऑल चैप्टर का objective question बताने वाला हूँ। कम से कम ढाई सौ प्लस सवाल आपको देखने को मिलेगा। तो हर चैप्टर से मैंने यहाँ पे सवाल को कवर किया है। आपको ये वीडियो देखना बहुत ही ज़रूरी है, because इसी वीडियो से फर्स्ट सेटिंग और सेकंड सेटिंग सवाल छपने वाला है। तो वीडियो को स्किप मत करना, हर एक सवाल का जवाब देना। ओके, तब लगेगा हाँ एग्जाम में कि मैंने भी कुछ किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली बार चैनल पे आ रहे हो तो आप सभी को welcome. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल पे जरूर जुड़ जाइएगा और घंटा वाला बटन को जरूर दबाइएगा ताकि मेरे वीडियो का इन्फॉर्मेशन आपके पास जाएगा। ओके, सवाल हमारा फर्स्ट है, उपनिषद के रचनाकार कौन है? ओके, उपनिषद के रचनाकार है कौन है? तो इसके रचनाकार है महर्षि वेद व्यास। कौन है? उपनिषद के रचनाकार कौन है? महर्षि वेद व्यास। आगे है, मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है? मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है? ओके, तो मंगलम पाठ के रचनाकार जो है वो महर्षि वेद व्यास ही है। ओके, इसका भी ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा सवाल देखिए, मंगलम पाठ में कितने मंत्र संकलित हैं? मंगलम जो पाठ है उसमें कितने मंत्र संकलित हैं? तो मंगलम पाठ में पांच मंत्र जो है संकलित है। अगला सवाल देखिए, अणु से छोटा कौन है? बताइए प्यारे, अणु से छोटा क्या है? तो अणु से छोटा छोटा जो है वो क्या है? आत्मा जो है अणु से भी छोटा है। आगे सवाल देखिए, किसकी जय होती है? किसकी जय होती है? तो सत्य की, हमेशा जो है सत्य की जय होती है, यानी कि सत्य की जीत होती है। ऑप्शन ए। नेक्स्ट पढ़ते हैं जी, बहती नदी कहाँ मिलती है? बहती नदी कहाँ मिलती है? तो बहती नदी जो है समुद्र में मिलती है। कहाँ मिलती है? बहती नदी समुद्र में मिलती है। चलिए पढ़ते आगे, जंतु के हृदय रूपी गुफा में क्या स्थित है? जंतु के हृदय रूपी गुफा में तत्व स्थित है। ऑप्शन क्या होगा इसका? ए हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे आठवां सवाल देखिए, ब्रह्मा को प्राप्त करने के विषय में बताया गया क्या, किसमें बताया? कठोपनिषद में या ईशावास्योपनिषद में या श्वेताश्वतर में या मुंडकोपनिषद में? ओके, तो फिलहाल यहाँ पे आंसर का मुंडकोपनिषद में। ओके, ब्रह्मा को प्राप्त करने के विषय को में किसमें बताया गया? मुंडकोपनिषद में। चलिए आगे पढ़िए, देखिए पढ़िए क्या है, देवलोक का मार्ग किससे प्राप्त होता है? देवलोक का मार्ग किससे प्राप्त होता है? तो क्या इसका आंसर होगा? देवलोक का जो मार्ग है वो सत्य से प्राप्त होता है। देवलोक का मार्ग जो है किससे प्राप्त होता है? सत्य से देवलोक का मार्ग प्राप्त होता है। दसवां सवाल देखिए, सत्यम से क्या प्राप्त होता है? यानी कि सत्य से, तो अभी मैंने पढ़ा सत्य से क्या प्राप्त होता है? देवलोक, है ना। सत्य से क्या प्राप्त होता है? देवलोक जो है सत्य से प्राप्त होता है। ग्यारहवां सवाल देखिए, मृत्यु के वश में कौन कर लेता है? मृत्यु को वश में कौन कर लेता है? मूर्ख लोग, अज्ञानी या विद्वान? तो विद्वान जो होता है वो मृत्यु को वश में कर लेता है। ओके प्यारे, आगे है, किसकी जय नहीं होती है? किसकी जय यानी कि किसकी जीत नहीं होती है? तो असत्य की जीत कभी नहीं होती है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
आगे सवाल है, उपनिषद में किस महिमा का वर्णन किया गया है? उपनिषद में किस महिमा का वर्णन किया गया है? तो उपनिषद में परम पुरुष, ओके, परम पुरुष महिमा का वर्णन किया गया है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट पढ़ते हैं, उपनिषदों की संख्या कितनी है जी? उपनिषदों की संख्या कितनी है? तो उपनिषदों की संख्या 105 है। कितनी है? 105 उपनिषदों की संख्या है। चलिए पंद्रह सवाल देखें, आत्मा के गूढ़ रहस्य की किसमें व्याख्या की गई? आत्मा के गूढ़ रहस्य की किसमें व्याख्या की गई है? यानी कि इन चारों में से किसमें, ये सब उपनिषद का नाम है, तो इसका आंसर होगा कठोपनिषद। किसका? कठोपनिषद में जो है आत्मा के गूढ़ रहस्य की व्याख्या की गई है। ओके, चलिए अगला सवाल देखिए सोलहवां, परमात्मा की महिमा का वर्णन किसमें किया गया है? परमात्मा की महिमा का वर्णन किसमें किया गया है? तो इसका आंसर होगा ईशावास्योपनिषद। ओके, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखिए क्या बोलते हैं प्यारे, आप लोग वीडियो को लाइक वाइक जरूर कर देना प्यारे, एंड पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जुड़ जाइएगा, ओके, ताकि आपको बहुत ही बेनिफिट होने वाला। जो भी मैं इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डालूंगा आपके पास मैसेज जाएगा, घंटा का बटन दबाएंगे तब। आगे बोलता है ज्ञानी लोग जो अज्ञानी, ज्ञानी लोग और अज्ञानी लोग में अंतर किसमें बताया गया? किसमें, किस उपनिषद में ज्ञानी और अज्ञानी में अंतर बताया गया? तो श्वेताश्वतर में। किसमें? श्वेताश्वतर में। चलिए आगे सवाल पढ़ते हैं, सत्य का मुंह किससे ढका हुआ? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है ये प्यारे। सत्य का मुंह जो है हिरण, हिरणमय पात्र, हिरण्य पात्र से ढका हुआ है। ओके, ऑप्शन क्या होगा? डी राइट आंसर होगा। सत्य का खजाना कहाँ है? बताइए। आगे सवाल है, सत्य का खजाना कहाँ है? तो सत्य का खजाना कहाँ है? देवलोक में। कहाँ है जी? सत्य का खजाना कहाँ है? देवलोक में। चलिए आगे सवाल देखिए आपके सामने यहाँ पे हाजिर है। सवाल बोलता है क्या, एशिया महादेश का सबसे बड़ा सेतु कौन सा है? एशिया महादेश का सबसे बड़ा सेतु कौन है? तो कौन सा सेतु है प्यारे? गंगा सेतु। गंगा सेतु जो है एशिया का, एशिया महादेश का सबसे बड़ा सेतु है, जो कि, जो कि पटना की गंगा नदी पे है। ओके, आगे बढ़ते हैं, यूनान का राजदूत कौन था जी? हाँ जी, यूनान का राजदूत कौन था? मेगास्थनीज। कौन था? मेगास्थनीज, जिन्होंने इंडिका नाम की किताबें लिखी थी। ओके, तो यूनान का राजदूत कौन था? मेगास्थनीज। यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे पढ़ते हैं, पाटलिपुत्र किस राज्य की राजधानी है? पाटलिपुत्र जो है किस राज्य की राजधानी है? तो बिहार की, है ना। उस समय जैसे बिहार की राजधानी अभी पटना बोलते हैं, तो उस समय बिहार की राजधानी पाटलिपुत्र। तो यहाँ पे बताया गया पाटलिपुत्र जो बिहार की राजधानी है, है ना, क्योंकि पाटलिपुत्र पुराना नाम था पहले। चलिए आगे बढ़ते हैं, महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? ओके, महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? पटना में। पटना में जो है महावीर मंदिर स्थित है। अगला सवाल देखिए, नगर की पालिका देवी कौन है जी? है ना, नगर की पालिका देवी कौन है? तो पटन देवी, याद कर लीजिएगा। नगर की यानी कि पाटलिपुत्र के बारे में बोला जा रहा, पाटलिपुत्र नगर की पालिका देवी कौन है? पटन देवी। ओके, आगे सवाल होता है, कौमुदी महोत्सव कहाँ मनाया जाता था? कौमुदी महोत्सव जो है, कौमुदी महोत्सव कहाँ मनाया जाता था? पाटलिपुत्र में। ओके, पाटलिपुत्र में कौमुदी महोत्सव मनाया जाता था। नेक्स्ट सवाल पढ़ते हैं प्यारे, किसके शासनकाल में पाटलिपुत्र की शोभा और रक्षा व्यवस्था अति उत्कृष्ट था? किसके शासनकाल में पाटलिपुत्र की शोभा तथा रक्षा व्यवस्था अति उत्कृष्ट था? किसके शासनकाल में? तो चंद्रगुप्त के शासनकाल में जो है पाटलिपुत्र की शोभा और रक्षा व्यवस्था अति उत्कृष्ट, मतलब बहुत ही बेहतर था। ओके, चलिए आगे सवाल पढ़ते हैं, पाटलिपुत्र का नामांतर क्या है? नामांतर क्या है? पाटलिपुत्र का नामांतर क्या है? तो कुसुमपुर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। ओके, कुट कुट्टिम कुट कुटनिमतम के रचनाकार कौन है? कुटनिमतम के रचनाकार कौन है? तो क्या इसका आंसर होगा? कुटनिमतम के जो रचनाकार है दामोदर गुप्त। क्या है? दामोदर जो गुप्त जो है ना कुटनिमतम के रचनाकार है। चलिए, चंद्रगुप्त किस वंश का संस्थापक है? ओके, चंद्रगुप्त जो है तो मौर्य वंश है ना, मौर्य वंश का संस्थापक किसको बोला गया? चंद्रगुप्त को बोला गया। ओके, ऑप्शन हमारा क्या होगा? ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एंड अगले सवाल बोलते हैं, सिखों के दसवें गुरु कौन थे जी? सिखों के दसवें गुरु कौन थे? गुरु गोविंद सिंह। कौन थे? गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें गुरु थे। आगे बढ़ते हैं इकतीस नंबर सवाल, पाटलिपुत्र का बुद्ध काल में नाम क्या था? बुद्ध, जिस टाइम बुद्ध थे, गौतम बुद्ध थे, उस समय जो पाटलिपुत्र का नाम क्या था, है ना, क्या था? पाटलिपुत्र का नाम था पाटिल ग्राम। क्या था? पाटिल ग्राम था। ओके, ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं, पटना के किस दिशा में गंगा नदी बहती है? पटना के किस दिशा में? तो पटना के उत्तर दिशा में, इसलिए तो उत्तरी उत्तरी बिहार में ज्यादा बाढ़ भी आती है, है ना, इस पटना के उत्तर दिशा में गंगा नदी बहती है। ओके, ऑप्शन सी सही आंसर होगा। चलिए, किस काल में पटना का नाम पाटिल ग्राम था? किसके काल में, है ना, किस काल में? तो आपको पता चल गया बुद्ध के काल में, जिस समय बुद्ध थे उस समय जो पटना का नाम पाटिल ग्राम था। क्या था? पाटिल ग्राम नाम था, ऑप्शन ए। चलिए, गोलघर, गोलघर कहाँ स्थित है प्यारे? बहुत ही हल्का सवाल है, पूछा भी गया बहुत बार। गोलघर कहाँ है? पटना में जी। कहाँ है गोलघर? पटना में। ओके, चलिए ये आगे सवाल देखिए क्या बोलता है, पाटलिपुत्र का इतिहास कितना वर्ष पुराना है? पाटलिपुत्र का इतिहास कितना वर्ष पुराना है? 2500 वर्ष पुराना है। पाटलिपुत्र का इतिहास 2500 वर्ष पुराना है। आगे है, किस काल में पटना नाम प्रसिद्ध हुआ? किस काल में पटना, यानी कि पटना नाम किस काल में प्रसिद्ध हुआ? ओके, तो मध्यकाल में, मध्यकाल में पटना नाम प्रसिद्ध हुआ। शेरशाह सूरी का नाम सुने होंगे आप, है ना, उन्होंने जो है ना पटना शहर का पटना नाम रखा था। तो शेरशाह सूरी मध्य युग में आता है, मध्यकाल में आता है। ऑप्शन क्या होगा? बी हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, गांधी सेतु पुल कहाँ अवस्थित है? यानी कि गांधी सेतु जो पुल है, एशिया का सबसे बड़ा पुल माना जाता है, वो कहाँ है? तो वो है पाटलिपुत्र में, जिसको पटना के नाम से जानते हैं जी। फिर ओके, ऑप्शन क्या होगा? डी हमारा सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, पटना शब्द की किस शब्द से उत्पत्ति हुई? पटना जो शब्द है वो किस शब्द से बना है, किस शब्द से उत्पत्ति हुई पटना शब्द से? तो क्या होगा?
पतनाथ। देखिए ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, पतनाथ। ओके, इससे जो है पटना शब्द की उत्पत्ति हुई। आगे पढ़िए, पाटलिपुत्र में किस महापुरुष की, की जन्म स्थलीय है? बताओ। पाटलिपुत्र में, तो पाटलिपुत्र में गुरु गोविंद सिंह, आपको पता है गुरु गोविंद सिंह जो है पाटलिपुत्र में ही उनका जन्म हुआ था। ओके चलिए, तो हमारा आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर हमारा सी बिल्कुल सही हो गया। अब आगे सवाल पढ़ते हैं, मैथिल कोकिला के नाम से कौन प्रसिद्ध था? बताइए भाई, मैथिल कोकिला के नाम से कौन प्रसिद्ध था? तो क्या होगा? विद्यापति। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आलस कथा कहाँ से संकलित है? यानी कि आलस कथा जो आपकी किताब में लिखा गया है वो कहाँ से लिया गया है? तो पुरुष परीक्षा। कहाँ से? पुरुष परीक्षा। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मिथिला का मंत्री कौन था? ये भी सवाल पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा इस सवाल है। मिथिला का मंत्री कौन था? वीरेश्वर। वीरेश्वर जो थे मिथिला का मंत्री था। ऑप्शन नंबर डी आंसर हो गया। ओके चलिए आगे देखिए, मनुष्य को कौन नष्ट कर देता है प्यारे? मनुष्य को कौन नष्ट करता है? तो आलस। जो आलस होता है, जो लेजीनेस होता है ना, जो काहिली होता है, आलस होता है, वो मनुष्य को क्या करता है? नष्ट करता है, बर्बाद कर देता है। ओके, भीषण भूख लगने पर भी कौन कुछ नहीं कर सकता? भाई साहब भूख लगने पर तो एकदम चौन भौन हो जाता है हर कोई, लेकिन बहुत ज्यादा भूख लगने पर भी कौन है जो कुछ नहीं करता है? तो वो कौन है? आलसी लोग हैं। मतलब उठ के पानी भी नहीं पी सकता, उठ के कुछ खा भी नहीं सकता, इतना बड़ा आलसी प्यारे, है ना। ऑप्शन ए। वीरेश्वर नाम का मंत्री कहाँ रहता था? बताइए, वीरेश्वर नाम का मंत्री कहाँ रहता था? मिथिला में। कहाँ रहता था? मिथिला में वीरेश्वर नाम का मंत्री रहता था। चलिए आगे है, आलसियों को कौन अन्न और वस्त्र देते थे? आलसियों को कौन अन्न यानी कि अनाज और कपड़ा देते थे? कौन देते थे? तो वीरेश्वर ही देते थे, है ना जी। वीरेश्वर जो है आलसियों को अन्न और वस्त्र देते थे। आगे आलसी पुरुष कितने थे, है ना, कितने लोग थे आलसी में? कितने लोग थे? तो आलसी पुरुष में चार लोग थे, आलसी चार पुरुष थे। ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही आंसर। आगे बढ़ते हैं, आलस कथा पाठ में किस दोष का वर्णन किया गया? किस दोष का वर्णन किया गया? तो एक्चुअली आलस कथा जो पाठ है उसमें आलस का वर्णन किया गया, क्योंकि आलस यानी कि आलस जो है ना इंसान को खा जाती है। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा राइट आंसर। और फिर हम लोग देखो उनचास सवाल आ गया, मैथिल कवि कौन है? बताइए, मैथिल कवि, तो मैथिल कवि किसको बोलेंगे? विद्यापति को बोलेंगे, है ना। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे सवाल देखिए, आलस कथा किस प्रकार की रक्षा है? आलस कथा किस प्रकार की कथा है? किस प्रकार की कथा है? तो ये जो आलस कथा है व्यंग्यात्मक, क्या है? व्यंग्यात्मक कथा कहानी है, व्यंग्यात्मक, व्यंग करता है आलसियों पर। ऑप्शन नंबर ए। चलिए अभी पचास सवाल हुआ, बहुत सारा सवाल बाकी है, वीडियो छोड़ना नहीं है, हर एक सवाल को देखना है प्यारे, हर एक सवाल को देखना है ताकि एग्जाम में छप जाए तो तुम भी छोड़ना मत इसको। ओके, आलस कथा पाठ के लेखक कौन है? बहुत अच्छा सवाल है, इसके लेखक कौन है, लिखने वाले कौन है? तो विद्यापति जो है आलस कथा, आलस कथा जो पाठ है ना उसके लेखक है। चलिए, आलसशाला में, आलसशाला में आग क्यों लगाई गई थी, है ना, क्यों लगाई गई थी आग? इसका आंसर बताइए फर्स्ट में।
ओके, तो आलसशाला में आग क्यों लगाई गई थी? आलसियों की परीक्षा के लिए, है ना, यानी कि जांचने के लिए कि कौन आलसी कौन आलसी नहीं, क्योंकि कुछ आलसियों के साथ कुछ लालची व्यक्ति भी आ गए थे और वो अपने आप को आलसी बताते थे, मतलब जो रियल में आलसी थे नहीं, क्योंकि फ्री में खाना मिल रहा था, फ्री में कपड़ा मिल रहा था, तो उसको लगा कि कोई अलग आदमी को लगा कि चलो हम भी आलसी बन जाते हैं। तो उसकी जांच करने के लिए कि कौन वाकई में कौन आलसी है, उसके लिए आग लगा दिया गया। और हाल ये हुआ कि आग लगने पर भी आलस लोग जो नहीं भागा। आलस कथा पाठ में किस महत्व का वर्णन किया गया? बताइए किस महत्व का वर्णन किया गया है? आलस कथा पाठ में किस महत्व महत्व का वर्णन किया गया? मानव गुण, यानी कि मानव में क्या गुण होना चाहिए उसका जो है वर्णन किया गया है। गरीबों और अनाथों को प्रतिदिन भोजन कराते थे, कौन कराते थे प्यारे? गरीबों और अनाथों को प्रतिदिन जो भोजन कराते थे वो कौन थे? कोई और नहीं बल्कि कौन थे? वीरेश्वर थे। ऑप्शन इसका डी होगा बिल्कुल सही आंसर। ओके, आगे देखिए, कारुणिक के बिना किसकी गति नहीं है? चलिए, कारुणिक के बिना किसकी गति नहीं है? आलसियों की। किसकी गति नहीं है? कारुणिक के बिना किसकी गति नहीं है? आलसियों की। ओके, क्लियर दिख रहा है आपको? आगे देखिए, आलस आलसशाला में आग ल, लगी आग को देखकर कौन भाग गए? बताइए कौन भाग गए? अलग अलसशाला में आग लग गया था, उसको देखकर कौन भागे थे? तो जो धूर्त लोग थे ना, जो धूर्त बना रहे थे, है ना, वो लोग क्या होता आग लगने के बाद ही भागे थे, लेकिन जो वाकई में जो आलसी थे वो नहीं भागे थे ना, वो नहीं भागे थे। ओके, तो क्या आंसर हो गया? ऑप्शन नंबर हमारा बी जो हो गया बिल्कुल राइट आंसर हो गया। चलिए आगे सवाल पढ़ते हैं। क्षमा राव किस काल के लेखक है? बहुत अच्छा सवाल है ना, क्षमा राव जो किस काल के लेखक है? तो आधुनिक काल के, है ना जी। क्या होगा आंसर? ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे है, पुरुषों और नारियों के सहयोग से किसकी गाड़ी चलती है? बताइए, पुरुष पुरुषों और नारियों के सहयोग से समाज की गाड़ी चलती है, क्योंकि जब पुरुष और नारी यानी कि महिला और पुरुष सब जब सहयोग नहीं करेगा तो समाज चल नहीं पाएगा। तो ऑप्शन हमारा डी राइट आंसर हो जाएगा। कंपन राय की रानी कौन थी, है ना? कंपन राय की रानी कौन थी? तो क्या होगा? गंगा देवी जी, है ना, गंगा देवी जो है कंपन राय की रानी थी। आगे है, इंद्राणी का वर्णन किस वेद में किया गया है? किस वेद में इंद्राणी का वर्णन किया गया है? तो सामवेद, है ना, ये सब तीनों जो वेद का नाम है, है ना, यजुर्वेद, यजुर्वेद के यहाँ पे नहीं दिया, या सामवेद, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, एक यजुर्वेद भी होता है। ओके, तो वेद टोटल चार है, तो सामवेद में इंद्राणी का वर्णन किया गया है। आगे बढ़ते हैं, मीरा लहरी की लेखिका कौन है? बताइए, मीरा मीरा लहरी की लेखिका कौन है? आप क्षमा राव। क्या जाएगा? Pandit Kshama Rao, option number D. Okay, next पढ़ते हैं जी, संस्कृत साहित्य लेखिका पाठ में किसके महत्व का वर्णन किया गया है? बताइए इसका क्या आंसर होगा? औरत, है ना जी, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, आधुनिक संस्कृत साहित्य लेखिका में कौन प्रसिद्ध है? आधुनिक संस्कृत साहित्य लेखिका में कौन प्रसिद्ध है? तो हो जाएगा Kshama Rao, option number A बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। शंकर चरित्रम की रचना किसने की? शंकर चरित्रम की रचना किसने की? तो वही हो जाएगा पंडित क्षमारा, क्योंकि अभी इसी के बारे में पढ़ ही रहे ना, इसी चैप्टर पढ़े, मैं पूरा चैप्टर का ऑब्जेक्टिव पढ़ा रहा हूँ। ओके, सो आपको हर एक ऑब्जेक्टिव को ध्यान से देखना है यहाँ पे। ओके, लौकिक संस्कृत साहित्य में 40 कवित्रियों में प्रथम कल्पा कौन थी? बताइए कौन थी जी? प्रथम कल्पा कौन थी? हाँ, तो इसका क्या आंसर होगा? इसका answer Vijayanka, option number A B हमारा राइट आंसर होगा, विजयांका। आगे ऋग्वेद में कितनी महिलाओं का वर्णन किया गया है? ऋग्वेद में जो है टोटल जो है 24 महिलाओं का वर्णन किया गया। कितनी महिलाओं का? 24, 24 महिलाओं का वर्णन किया गया है। अथर्ववेद में कितनी महिलाओं का वर्णन किया गया? अथर्ववेद में टोटल जो है 5 महिलाओं का वर्णन किया गया। ओके, अथर्ववेद में 5 महिलाओं का वर्णन किया गया है। आगे अच्युत राय की रानी कौन थी? ओके, तो क्या इसका आंसर होगा? तिरुमलांबा, तिरुमलांबा, तिरुमलांबा जो बोलो है ना, तिरुमलांबा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे देखिए सवाल क्या बोलता है, किस युग में मंत्रों की दर्शिका ने केवल ऋषि बालक ऋषिका भी थी? ओके, क्या इसका आंसर होगा? वैदिक युग। किस युग में भाई? तो वैदिक युग हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बोलते हैं, याज्ञवल्क्य ने अपनी पत्नी को क्या शिक्षा दी? याज्ञवल्क्य ने अपनी पति, पत्नी को आत्म तत्व की शिक्षा दी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके प्यारे, ऑप्शन डी। चलो आगे बढ़ते हैं फास्ट में, मधुरा विजयम महाकाव्य की रचना किसने की? ओके, मधुरा विजयम महाकाव्य की रचना किसने की? Ganga Devi. Ganga Devi is the right answer. Next question कहाँ बोल, क्या बोलता है? बदर, बदराम्बिका परिणय संहाकाव्य की रचना किसने की? ओके, चलिए इसका आंसर बताइए क्या होगा? इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तिरुमलांबा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तिरुमलांबा, ऑप्शन नंबर बी। चलो नेक्स्ट सवाल बोलते हैं, जनक की सभा में शास्त्रार्थ क्या है? शास्त्रार्थ कुशली कौन विदुषी रहती थी? बताइए क्या होगा इसका आंसर? जनक की सभा में तो गार्गी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर है। देखो मैं यहाँ पे हर मतलब लेसन से आपको बता रहा हूँ इसलिए क्योंकि सवाल जो है डीपली डीपली भी सवाल पूछा जा, जा रहा है, घुसा घुसा के मतलब अंदर अंदर से सवाल पूछा जा रहा है, तो भाई साहब आपको मतलब बहुत ही अच्छी तरीके से तैयारी करना पड़ेगा, है ना। मतलब डीपली आपको पढ़ना पड़ेगा कौन सा सवाल मैं पढ़ूँ जो डीपली मुझे आ जाए, एक सवाल भी ना छूटे। ओके <coughs> चलिए अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं अगला सवाल है, पुराण के रचनाकार कौन है? बहुत अच्छा सवाल है। पुराण के रचनाकार कौन है? तो पुराण के जो रचनाकार है, देखो ऑप्शन पढ़िए यहाँ पे, ऑप्शन क्या है? महात्मा विदुर और क्या बोलता है, और यहाँ पे है ठीक है, ओके, और महा, महर्षि वाल्मीकि, महर्षि वेदव्यास और क्या है, महर्षि वेदव्यास और कालिदास, है ना, ये तीनों है। तो यहाँ पे पुराण के रचनाकार कौन हो जाएगा बताओ? पुराण, है ना, वेरी गुड, बहुत ही अच्छा सवाल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल। पुराण के रचनाकार कौन है? तो देखिए बहुत खूब, हाँ सभी लोग आंसर दीजिए, सभी लोग आंसर दीजिए, बड़ा मजा आने वाला है। महर्षि वेदव्यास, महर्षि वेदव्यास जो है पुराण के रचनाकार है। किसकी महिमा सर्वत्र गाई गई थी? ओके चलिए फास्ट बताइए, किसकी महिमा सर्वत्र मतलब हमेशा गाई गई? तो भारत की महिमा जो है सर्वत्र गाई गई हमेशा। इस देश के का गुणगान देवता लोग करते हैं, मतलब इस देश का, मतलब किस देश का जो है गुणगान देवता लोग करते हैं? तो भारत देश का जो है गुणगान देवता लोग करते हैं, ऑप्शन ए। नेक्स्ट पढ़ते हैं, इस देश में देवता लोग बार बार जन्म लेते हैं। किस देश में? इस देश में, मतलब वो किस देश में देवता लोग बार बार जन्म लेते हैं? तो भारत देश में जो है देवता जो है बार बार जन्म लेते हैं। आगे, कौन गीत गाते हैं, है ना जी, गीत कौन गाते हैं? बहुत अच्छा सवाल है, चलो आंसर दीजिए, गीत कौन गाते हैं? तो देवता जो होते हैं वो क्या गीत गाते हैं, भारत के गीत गाते हैं, ऑप्शन ए। चलो आगे बढ़ते हैं, भारत की शोभा की कौन प्रशंसा करते हैं? कौन करते हैं प्रशंसा? तो यह हो जाएगा क्या, देवता। भारत की शोभा को कौन प्रशंसा करता है? देवता करते हैं। चलो आगे है, भारत की महिमा कहाँ गाई जाती है? वाह वेरी गुड, भारत की महिमा कहाँ गाई जाती है? यहाँ वहाँ, मतलब हर जगह है ना, सभी जगह जो है भारत की महिमा गाई जाती है। भारत भूमि किससे सेवित है बताइए? तो भारत भूमि सागर से, पर्वत से, झरना से, सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं जगत का गौरव कौन है? जगत का, पूरे दुनिया का गौरव कौन होगा? हाँ भाई ऑप्शन नंबर बी भारत। जगत का गौरव कौन है? भारत है। आगे है, भारत महिमा पाठ का प्रथम पद या श्लोक कहाँ से संकलित है, कहाँ से लिया गया है? तो आंसर क्या होगा? विष्णु पुराण से। कहाँ से लिया गया? विष्णु पुराण से लिया गया। आगे बढ़ते हैं, भारत महिमा का आधुनिक पद किसने रचा? भारत महिमा का आधुनिक पद किसने रचा? तो अध्यक्ष ने। किसने रचा? अध्यक्ष ने। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं, हमारी भारतीयता, हमारी भारतीय धारा, धारा कैसी है? हमारी भारतीय धारा कैसी है, है ना? तो कैसा है? विशाल है। कैसी है? विशाल। हमारी भारतीय धारा विशाल है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, जगत का गौरव कैसा है जी? हाँ, जगत का गौरव कैसा है? तो शोभनीय। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, जगत का गौरव कैसा है? शोभनीय। चलो, जाति धर्म के भेद से युक्त लोग भारत में क्या वहन करते हुए रहते हैं, है ना? क्या वहन करते हुए रहते हैं? एकता, है ना? यानी कि जाति का बिना भेदभाव करते हुए भारत में लोग रहते हैं, एकता से रहते हैं। आगे है, देवता क्या गाते हैं जी? तो देवता जो है गीत गाते हैं, है ना? किसकी गीत गाते हैं? भारत की गीत गाते हैं। ओके चलिए, तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही आंसर हो गया। ओके, अब यहाँ पे देखिए आगे सवाल पढ़े रहे, भारतीय संस्कार कितने हैं? बहुत अच्छा सवाल है। भारतीय संस्कार कितने हैं? तो भारतीय संस्कार टोटल है सोलह, है ना? टोटल सोलह जो है भारतीय संस्कार है। आगे है, सीमंतो क्या है, सीमंतोन्नयन क्या यार मुझे पढ़ने आ रहा है, सीमंतोन्नयन संस्कार किस संस्कार से गिना जाता है? ओके, 90 का आंसर बोलिए क्या होगा? जन्म पूर्व संस्कार। देखिए ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे, शिक्षा संबंधी कितने संस्कार है? शिक्षा संबंधी जो है कितने संस्कार है? तो 5 है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए सी हो गया। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं, बचपन में कितने, बचपन में कितने संस्कार है? ओके, तो बचपन में 6 संस्कार है, ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर। संस्कारों का मौलिक अर्थ क्या है बताइए? संस्कारों का मौलिक अर्थ क्या है? दोष दूर होते हैं तथा गुणों का निर्माण होता है, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए सवाल है, भारतीयों में संस्कार से किसका निर्माण किससे होता है जी, है ना? भारतीयों में संस्कार से किसका निर्माण किससे होता है? तो व्यक्तित्व का निर्माण होता है जी। ओके, ऑप्शन नंबर बी, भारतीयों में संस्कार से जो है व्यक्तित्व का निर्माण होता है। आगे बढ़ते हैं, वेद की पढ़ाई शुरू करना किस संस्कार के अंतर्गत आता है? किस संस्कार के अंतर्गत आता है? तो शिक्षा, है ना, शिक्षा क्या एक संस्कार है, ऑप्शन हमारा डी राइट आंसर होगा। आगे, संस्कारों को कितने भागों में बांट दिया गया है? तो संस्कारों को 5 भागों में बांट दिया गया है। ऑप्शन क्या होगा इसका? सी वाला बिल्कुल राइट आंसर होगा। आगे, मरने के बाद कितने संस्कार है? मरने के बाद, तो मरने के बाद केवल और केवल एक ही संस्कार है, क्योंकि, क्योंकि तुम अनुमान लगा लो बस, ऑप्शन हमारा ए राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं प्यारे, किस संस्कार के द्वारा मनुष्य गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता है? किस संस्कार के द्वारा? तो किस संस्कार के द्वारा? विवाह संस्कार के द्वारा मनुष्य गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता है, विवाह। ओके, आगे बढ़ते हैं, क्या है? पुंसवन किस संस्कार के अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर होगा जन्म पूर्व। क्या होगा? ऑप्शन नंबर हमारा ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे बड़ा अच्छा सवाल, ये सवाल पूछा गया, अंत्येष्टि संस्कार, यानी कि अंत्येष्टि संस्कार कब होता है? मरने के उपरांत, जब आदमी मर जाता है तो जो संस्कार होता है उसको बोलते हैं अंत्येष्टि संस्कार, यानी कि आखिरी संस्कार, आखिरी रसूमात। अक्षर आरंभ करना किस संस्कार के अंतर्गत आता है? अक्षर आरंभ करना ये जो शिक्षा संस्कार के अंतर्गत आता है, क्योंकि अक्षर आरंभ करें तो पढ़ने के लिए वो शिक्षा की ओर आगे बढ़ रहे हैं, तो हमारा क्या आंसर होगा? डी सही आंसर होगा। सप्तपदी किस संस्कार के अंतर्गत आता है? ओके, सप्तपदी जो है किस संस्कार के अंतर्गत आता है? तो विवाह। क्या होगा? विवाह हमारा राइट आंसर होगा। चलो, गुरु के घर से अलग होकर गृहस्थ जीवन में प्रवेश करना किस संस्कार के अंतर्गत आता है? गुरु के घर से अलग होना और गृहस्थ जीवन में प्रवेश करना, तो जैसे ही बोलेगा ना गृहस्थ जीवन में प्रवेश करना, मतलब कि वो उसकी हो गई है ना शादी, विवाह, विवाह हो गया, ऑप्शन डी सी वाला। चलो आगे बढ़ते हैं, सिंदूर, सिंदूर दान किस संस्कार के अंतर्गत आता है? तो बहुत सारा सवाल संस्कार से मैंने दे रखा। सिंदूर दान जो होता है वो तो भाई साहब सिंदूर कब होता है? तो ये विवाह के बाद ही होता है ना, ऑप्शन नंबर सी। चलो, कौन शब्द सीमित रूप से व्यंग रूप में व्यवहार होता है? कौन सा शब्द है सीमित रूप में व्यंग रूप से, व्यंग रूप में व्यवहार होता है? तो संस्कार, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए, गर्भधारण करना किस संस्कार के अंतर्गत आता है? तो गर्भधारण कब होता है? जब शादी होगा तब होगा ना, तो क्या होगा? गर्भधारण करना, गर्भधारण करना अच्छा मतलब मानव के बारे में बताया जाए तो गर्भधारण जब करता तो उस समय जन्म, जन्म पूर्व संस्कार, यानी कि जन्म लेने से पहले गर्भधारण होता है, तो वो हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा। जन्म से पहले कितने संस्कार है? जन्म से पहले है ना, तो जन्म से पहले जो है तीन संस्कार है। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। आगे, गृहस्थ में कितने संस्कार है? बहुत सारा सवाल है जी। गृहस्थ में एक सवाल है, मरने के बाद भी एक संस्कार है, गृहस्थ में भी एक संस्कार है। ओके, आगे, नामकरण किस संस्कार के अंतर्गत आता है जी? नामकरण जो है वो शैशव है ना, शैशव यानी कि जिस टाइम बच्चा होता है उस समय जो नामकरण कहता है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट पढ़ते हैं, भारतीय संस्कृति का परिचय किससे मिलता है जी? भारतीय संस्कृति का परिचय किससे मिलता है? संस्कारों से भारतीय संस्कृति का परिचय मिलता है। ओके, समझ में आ गया जी। आगे पढ़ते हैं सवाल देखिए आगे, नीति श्लोक किस रचना के रचनाकार कौन है? इसके लिखने वाले कौन, इसके रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार है option number A Mahatma Vidur. Option number क्या होगा? ए हमारा सही आंसर होगा। आगे विदुर नीति से संकलित पाठ का नाम क्या है? विदुर नीति से संकलित पाठ का नाम क्या है? तो नीति श्लोक। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब प्रश्नोत्तर रूप में कौन ग्रंथ है? प्रश्नोत्तर रूप में कौन ग्रंथ है? तो विदुर नीति। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा जी। आगे बढ़ते हैं, किसके प्रश्न का उत्तर विदुर देते हैं? बताइए किसके प्रश्न का उत्तर जो है विदुर देते हैं? तो क्या? धृतराष्ट्र। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, नरक के कितने, नरक होगा, सॉरी नरक, नरक के कितने द्वार होते हैं? तो नरक के तीन द्वार हैं। ओके, कितने द्वार है? नरक के तीन द्वार है। चलिए आगे सवाल पढ़ते हैं, क्षमा किसकी हत्या करता है? क्षमा जो है किसकी हत्या करता है? तो क्रोध है ना जी। क्षमा को, क्षमा जब आप मांगते हो तो क्रोध की हत्या हो जाता है, मतलब क्रोध अब खत्म हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी। कौन, क्या लिखा हो? कौन सर्वश्रेष्ठ धन, धन है? अच्छा कौन होगा? कौन जो है सर्वश्रेष्ठ धन है? सबसे अच्छा धन कौन है? धर्म। ऑप्शन हमारा ए सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, किससे सुख की प्राप्ति होती है? सुख की प्राप्ति किससे होती है? तो क्रोध से। क्रोध से जो है सुख की प्राप्ति होती है। ऑप्शन नंबर डी। आगे है, कौन ऐसा धन है जिससे संतुष्टि मिलती है? बताइए कौन ऐसा धर्म, कौन ऐसा धन है, दौलत है जिससे संतुष्टि मिलती है? तो वो है विद्या। क्या है जी? विद्या है जिससे मानव को संतुष्टि मिलता है, शिक्षा जिसको बोलते हैं। किससे विद्या की रक्षा होती है? अगर विद्या की रक्षा करने हैं तो किससे होगा?
अभ्यास, है ना, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे, जितना आप अभ्यास करेंगे, तभी जाके आपकी विद्या की रक्षा हो पाएगी। ओके, आगे है, धर्म की रक्षा किससे होती है? बताओ, धर्म की अगर रक्षा करना है तो आपको सत्य का मार्ग अपनाना पड़ेगा, है ना जी। असत्य से कभी धर्म की रक्षा नहीं हो सकती है। ऑप्शन हमारा ए सही आंसर होगा। रूप की रक्षा किससे होती है? ओके, तो रूप की रक्षा उप, उबटन किससे होती है? उबटन की होती, उबटन से होती है। आगे खानदान की रक्षा किससे होती है? बताइए फास्ट में, खानदान की रक्षा किससे होती है? आचरण से। अगर आचरण चाहिए तो खानदान की रक्षा हो जाए। आचरण गलत यानी कि कैरेक्टर अगर खराब है तो खानदान की रक्षा नहीं हो पाएगा। घर की लक्ष्मी कौन होती है? बताओ भाई, घर की लक्ष्मी कौन होती है? तो ये तो बड़ा आसान सा सवाल है ना। स्त्री जो होती है ना, घर की क्या होती है? लक्ष्मी होती है। आगे है अप अपयश को कौन नष्ट करता है? अपयश को कौन नष्ट करता है? तो नम्रता। कौन? नम्रता जो है अपयश को नष्ट करता है। गरीबी को कौन समाप्त करता है जी? कौन करता है? उद्योग। उद्योग जो है गरीबी को क्या करता है? समाप्त करता है, ठीक है ना। ऑप्शन हमारा बी। आगे अशुभ लक्षणों को कौन समाप्त करता है? अशुभ लक्षणों को सव्यवहार, सव्यवहार, है ना। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं कि प्रगति की इच्छा रखने वाले मनुष्य को कितने दोषों को त्याग देना चाहिए? तो छह दोषों को त्याग देना चाहिए। ओके, दोषों, दोष नहीं, दोषों को त्याग देना चाहिए। काम क्रोध, काम क्रोध और लोभ किसके द्वार है? बताइए किसके द्वार है? तो नरक के यही तीन द्वार का नाम है, काम, क्रोध और लोभ। अगर कोई काम है ना, क्रोध, लोभ हो तो ये समझो नरक के द्वार है। ओके, ऑप्शन क्या हो गया हमारा? ऑप्शन नंबर बी हो गया, क्योंकि ये तो नरक के द्वार है और नरक आपने पढ़ा, नरक जो है नरक के तीन द्वार है, तो हमारा आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी। चलो आगे बढ़ते हैं। करमवीर कथा समाज के किस वर्ग की रक्षा? मजा आ रहा है ना पढ़ने में? लाइक करना जरूर प्यारे, आप लाइक करके मुझे बता सकते हो जैसे मुझे मजा आ रहा है, और नीचे कमेंट करिएगा एकदम प्यारा सा। ओके प्यारे, आगे बढ़ते हैं। क्या बोलते हैं? धर करमवीर कथा, करमवीर कथा जो है समाज के किस वर्ग की किस वर्ग की कथा है? तो क्या होगा? दलित, दलित वर्ग की कथा है। चलो आगे बढ़ते हैं। बोलता है क्या, स्नातक परीक्षा में प्रथम स्थान पाकर किसकी ख्याति बढ़ी? किसकी ख्याति बढ़ी? तो राम परवेश राम की। Okay, option number C, Ram Parvesh Ram की। आगे सवाल देखिए, करमवीर कहाँ का रहने वाला था प्यारे? करमवीर जो है कहाँ का रहने वाला था? तो भीखन टोला, है ना जी। करमवीर कहाँ का रहने वाला था? भीखन टोला का रहने वाला था। ओके, चलिए, शिक्षक ने किसे पढ़ाना आरंभ किया? किसे? शिक्षक ने किसे पढ़ाना आरंभ किया? तो राम परवेश राम को, राम परवेश राम को शिक्षक ने पढ़ाना आरंभ किया। आगे है, करमवीर राम परवेश राम ने कहाँ उन्नत स्थान पाया? उन्नत मतलब सबसे अच्छा, उत्कृष्ट जिसको बोलते हैं ना, उत्कृष्ट बोलते हैं, उच्च स्थान, उन्नत स्थान यानी कि बेस्ट स्थान पाया। कहाँ पाया? तो केंद्रीय लोक सेवा परीक्षा में। देखिए भाई, ऑप्शन नंबर बी है ना, सेंट्रल केंद्रीय लोक सेवा परीक्षा में। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसके अर, अर्था अर्थाभाव में भी राम प्रवेश ने महाविद्यालय में प्रवेश किया। क्या हो गया? तो अब होगा हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी, पिता। ओके, ऑप्शन क्या होगा? बी सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भीखन टोला किस प्रांत में है, यानी कि कहाँ है? तो ये भीखन टोला जो है कहाँ है? बिहार में है, बिहार में भीखन टोला। अच्छा सवाल है। आगे भीखन टोला देखने कौन आए थे? कौन आए थे भीखन टोला? शिक्षक जो है भीखन टोला, भीखन टोला देखने आए थे। ओके प्यारे, चलो स्नातक परीक्षा, स्नातक परीक्षा में राम प्रवेश ने विद्यालय में कौन सा स्थान प्राप्त किया, है ना? कौन सा स्थान प्राप्त किया? तो प्रथम स्थान, है ना। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा, प्रथम स्थान प्राप्त किया। चलो, करमवीर ने कौन सा पद प्राप्त किया? करमवीर ने, बताइए, करमवीर ने कौन सा पद प्राप्त किया? तो महत्तम पद। क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। लक्ष्मी किस प्रकार के व्यक्ति के पास आती है? लक्ष्मी जो है किस प्रकार के पास, किस प्रकार के व्यक्ति के पास आती है लक्ष्मी? तो क्या होगा? उद्योग, उद्योगी के पास। किसके पास? उद्योगी के पास। चलो आगे बढ़ते हैं। करमवीर राम परवेश राम ने किस परीक्षा में उच्च स्थान प्राप्त किया? अभी आपने पढ़ा है ना, किस परीक्षा में उच्च, उच्च स्थान प्राप्त किया? तो केंद्रीय लोक सेवा परीक्षा में, है ना, केंद्रीय लोक सेवा परीक्षा में। किसकी ख्याति सभी जगह गूंजने लगा? किसकी ख्याति मतलब फेमस, जो मशहूर हो गए थे? तो राम परवेश राम की, Ram Parvesh Ram, option number A, sorry, Ram Naresh ने राम परवेश राम की। ऑप्शन क्या होगा? ए हमारा सही आंसर होगा। आगे, परिश्रमी पुरुष को कौन वर्ण करती है? कौन वर्ण करती है? तो लक्ष्मी। परिश्रमी पुरुष को लक्ष्मी जो है वर्ण करती है। ओके, आगे है, दलित पुरुष का नाम क्या था? बताइए, दलित पुरुष का नाम क्या था? राम परवेश राम था। और इन्होंने केंद्रीय लोक सेवा की परीक्षा जो है उत्तीर्ण किया प्रथम पद पा करके, है ना। राम परवेश तुम्हारे लिए, हमारे लिए एक मोटिवेशनल बन जाता है कि दलित परिवार से बिलोंग करते हुए इतने ऊंचे पोस्ट तक पहुंचे थे, है ना, तो हम लोग क्यों नहीं पहुंच सकते प्यारे। करमवीर कौन था प्यारे? इतना अच्छा साधन हो गया, पहले तो उतना पढ़ाई का साधन नहीं था, अब तो इतना अच्छा पढ़ाई का साधन हो गया। तो बस हिम्मत रखना है, हिम्मत टूटने नहीं देना है। ओके, फिलहाल करमवीर कौन है बताइए? करमवीर कौन है? तो इनमें से राम परवेश राम ही जो करमवीर है जी, है ना। आगे है, बालक किसके शिक्षण शैली से आकृष्ट हुआ? बताओ किसके शिक्षण शैली से? तो शिक्षक, है ना, शिक्षक के शिक्षण शैली से बालक क्या हुआ? आकृष्ट, आकृष्ट हुआ, मतलब समझ रहे ना, मतलब अट्रैक्ट हुआ, अट्रैक्ट हुआ। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। आर्य समाज की स्थापना किसने किया था? आर्य समाज का स्थापना किस नगर में हुई? अच्छा, किस नगर में हुई? तो आगे भी सवाल आगे किसने किया वो भी आ जाएगा। किस नगर में हुई? तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी मुंबई में जी, है ना। कहाँ हुई थी? मुंबई में हुई थी। स्वामी दयानंद का जन्म किस ग्राम में हुआ था? मुंबई में ही जगह होगा टंकारा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी बताइए? आर्य समाज की स्थापना 1875 में, 1875 में आर्य समाज की स्थापना हुई थी। ओके, मूल शंकर जो है किसका नाम था प्यारे? मूल शंकर तो स्वामी दयानंद सरस्वती का, यानी कि स्वामी दयानंद, इसका जो है मूल नाम था क्या? मूल शंकर, इसका मूल शंकर नाम ही था पहले। ओके, ऑप्शन ए। चलो आगे सवाल देखते हैं, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? आर्य समाज, ओके वही हो जाएगा Swami Dayanand, option number D सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, हिंदू समाज को छोड़कर किसने धर्मांतरण अपनाया, है ना? हिंदू समाज को छोड़ा और धर्मांतरण मतलब धर्म को बदल दिया, किस किसने? तो देखिए क्या होगा इसका, दलित ने, दलित, है ना। चलिए ऑप्शन हमारा बी हो गया। नेक्स्ट पढ़ते हैं, स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ था? आपने अभी पढ़ा स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ था, अभी तो पढ़े स्वामी दयानंद का जन्म अठारह सौ, है ना, वो तो खैर आर्य आर्य समाज का स्थापना था ना अठारह सौ पचहत्तर। स्वामी दयानंद का जन्म जो हुआ था वो कब हुआ था? अठारह सौ चौबीस में। देखिए अठारह सौ चौबीस में स्वामी दयानंद का जन्म हुआ था और आर्य समाज का स्थापना क्या था अठारह सौ पचहत्तर में। स्वामी दयानंद के माता पिता किसके उपासक थे? बताइए किसके उपासक थे? तो शिव के, यानी कि शिव की पूजा करते थे, समझो ये जो पूजा करने के बारे में बोला जा रहा है, तो ऑप्शन हमारा ये होगा। चलो आगे बढ़ते हैं, स्वामी दयानंद का निधन कब हुआ, है ना? निधन कब हुआ था? अठारह सौ तिरासी में, अठारह सौ तिरासी में स्वामी दयानंद का निधन हो गया था। ओके, आगे स्वामी दयानंद कौन थे प्यारे, कौन थे? तो आर्य समाज के संस्थापक थे, है ना जी, आर्य समाज के संस्थापक। ब्रह्मा समाज तो जानते ही राजा राम मोहन राय, ओके, लेकिन फिलहाल तुमको इसमें आर्य समाज ही पढ़ना है। आगे बढ़ते हैं, समाज सुधारक कौन थे भाई? हाँ, तो आर्य आर्य क्या होता है, स्वामी दयानंद जो है समाज सुधारक थे, समाज को सुधारने वाले थे, ऑप्शन ए। आगे बोलता है स्वामी दयानंद का जन्म किस प्रांत में हुआ था? बताइए, स्वामी दयानंद का जन्म जो है गुजरात में। कहाँ हुआ था? गुजरात में, है ना। स्वामी दयानंद का जन्म कहाँ हुआ था? गुजरात में हुआ था। ऑप्शन हमारा ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं, सत्यार्थ प्रकाश, है ना, सत्यार्थ प्रकाश जो है किसकी रचना है, यानी कि सत्यार्थ प्रकाश के राइटर कौन है भाई? तो कौन राइटर हो जाएगा? सत्यार्थ प्रकाश के राइटर वही होगा स्वामी दयानंद, है ना। स्वामी दयानंद जो है सत्यार्थ प्रकाश के राइटर है। आगे है, किसके कहने पर स्वामी दयानंद ने वैदिक ग्रंथ का प्रचार किया? किसके कहने पर? तो ब्रिजानंद, ब्रिजानंद है ना, ऑप्शन सी, ब्रिजानंद के कहने पर जो है स्वामी दयानंद ने वैदिक ग्रंथ का प्रचार किया। आगे है, कौन मूर्ति पूजा के विरोधी थी? विरोधी थे, मूर्ति पूजा को नहीं मानते थे कौन? Swami Dayanand. Okay, option A. आगे बढ़ते हैं, घर छोड़कर स्वामी दयानंद कहाँ गए, कहाँ चले गए थे घर छोड़कर? तो ये मथुरा चले गए थे ना जी, मथुरा। घर छोड़कर स्वामी दयानंद मथुरा चले गए थे। आगे बढ़ते हैं, स्वामी दयानंद का जन्म कहाँ हुआ था? कहाँ हुआ था? गुजरात के टंकारा ग्राम में, है ना। तो आपने पढ़ा गुजरात में जन्म हुआ था टंकारा में। ओके, ऑप्शन हमारा बी सही आंसर हो जाएगा। ओके, तो आगे देखिए मंदाकिनी वर्णम, बहुत अच्छा सवाल यहाँ पे आ गया। मंदाकिनी वर्णम पाठ के रचनाकार कौन, इसके लिखने वाले कौन है? मंदाकिनी वर्णम के राइटर कौन है, इसके लिखने वाले कौन है? चलिए जल्दी से फटाफट फटाफट आंसर दीजिए। वेरी गुड, आप लोग लाइक वाइक कर देना प्यारे, लाइक जरूर करना। बहुत जल्दी अब खत्म हो जाएगा, कुछ लेसन और बाकी रह गया ना, कुछ लेसन बचा है, आराम से खत्म कर लेंगे। मंदाकिनी वर्णम के रचनाकार कौन है? कौन है? महर्षि वाल्मीकि है ना जी। कौन है? महर्षि वाल्मीकि जो इसके रचनाकार है। चलिए आगे देखिए सवाल है, रामायण पाठ के रचनाकार कौन है? रामायण के लिखने वाले कौन है? वाल्मीकि। ओके, वाल्मीकि हो गया। इससे पहले क्या था? महर्षि, हाँ, मंदाकिनी वर्णम और है रामायण के रचनाकार कौन है? वाल्मीकि। आगे है अयोध्या कांड किस ग्रंथ का भाग है? बताइए, अयोध्या कांड जो है किस ग्रंथ का भाग है? यानी कि एक ग्रंथ है, इन चार चार ग्रंथ दिख रहा है आपको, चारों ग्रंथ में किसका भाग है? अयोध्या कांड जो है वो किसका भाग है? तो रामायण का है ना जी, ऑप्शन ए। चलो आगे बढ़ते हैं, रघुवंशम काव्य की रचना किसने की? रघुवंशम काव्य की रचना किसने की? रघुवंशम, हाँ जी, कालिदास है ना, इसकी किताब है रघुवंशम काव्य की रचना किसने की? कालिदास ने। मंदाकिनी नदी किस पर्वत के निकट प्रवाहित होती है? चलिए, मंदाकिनी नदी जो है किस पर्वत के निकट प्रवाहित होती है? चित्रकूट पर्वत। किस पर्वत के निकट? चित्रकूट पर्वत के निकट जो है प्रवाहित होती है। आगे बोलता है सीत रामचंद्र की थी, कौन थी? सीत जो है रामचंद्र की कौन थी? चलिए कौन थी? पत्नी थी। सीत जो है रामचंद्र की पत्नी थी। आगे बढ़ते हैं, मंदाकिनी नदी कहाँ है? मंदाकिनी नदी कहाँ है? तो चित्रकूट में है, ऑप्शन नंबर बी। मंदाकिनी नदी कहाँ है? चित्रकूट में। ओके, चूंकि वही उसी के मतलब किस पर्वत के निकट, तो चित्रकूट पर्वत का भी नाम है, तो भाई साहब जगह के ही पर्वत का नाम रखा गया है। ओके, आगे बढ़ते हैं, मंदाकिनी का वर्णन रामायण के किस कांड में है? बताइए, तो अयोध्या कांड में है ना, ऑप्शन नंबर बी। चलो आगे बढ़ते हैं, मंदाकिनी वर्णन वर्णन मंदाकिनी वर्णन पाठ में किस नदी का वर्णन किया गया? बताइए किस नदी का वर्णन किया गया? तो मंदाकिनी नदी का ही नाम है प्यारे, नदी का ही नाम है मंदाकिनी। आगे है, मंदाकिनी नदी में कौन स्नान करते हैं? कौन स्नान करते हैं? हाँ, ऋषि, ऋषि जो है मंदाकिनी नदी में स्नान करते हैं। नेक्स्ट बात है, मंदाकिनी राजराज की क्या दिखती है? ओके, क्या दिखती है? नली मिल, क्या है? नली नीमिव, नली निमीव है ना, ऑप्शन बी यहाँ पे सही आंसर होगा। चलो आगे बढ़ते हैं, मंदाकिनी नदी किस पर्वत के निकट बहती है? अभी आपने पढ़ा मंदाकिनी नदी जो है वो चित्रकूट पर्वत के निकट से बहती है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नाचने के समान कौन दिखता है? नाचने के समान कौन दिखता है? तो पर्वत, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हंस सारस से सेवित विचित्र तटों कौन, तटों वाली कौन है? ओके, कौन है? तो इसका आंसर क्या होगा? मंदाकिनी, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए इसके आगे सवाल देखिए, व्याघ्र पथिक कथा के रचनाकार कौन है? व्याघ्र पथिक कथा के रचनाकार कौन है? देखिए रामायण पंडित विष्णु शर्मा और रामचंद्र ओझा और क्या है, रामचंद्र ओझा हो गया और क्या है भर्तृहरि, हरि है ना भाई। तो आंसर क्या हो जाएगा? वेरी गुड, हाँ जी रामायण पंडित, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। ओके आगे है, व्याघ्र पथिक कथा हितोपदेश के किस खंड से लिया गया है? तो मित्र भाग मित्र लाभ खंड, कहाँ गया? ऑप्शन नंबर ए मित्र लाभ खंड से लिया गया है। आगे है, कुत्र लव कंड्रम किसने या किसने कहा था? किसने कहा था ये बात? ये जो कहा था बूढ़े बाघ ने, है ना जी, आप यहाँ पे बोल सकते हैं बूढ़े बाघ ने, है ना, बूढ़े बाघ ने। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, कौन स्नान के लिए कुएं हुए, कौन स्नान किए हुए हाथ में कुश लिए तालाब के किनारे बोल रहा था? कौन कौन बोल रहा था तालाब के किनारे? व्याघ्र, है ना, व्याघ्र। ऑप्शन हमारा ए सही है, व्याघ्र बाघ को ही बोला गया व्याघ्र। ओके आ, हाथ में कुछ लिए। ओके आगे बढ़ते हैं, पथिक किसके द्वारा मारा और खाया गया? किसके द्वारा? पथिक जो है किसके द्वारा मारा खाया गया? बूढ़े बाघ के द्वारा, ऑप्शन ए। चलो आगे बढ़ते हैं, व्याघ्र के हाथों में, हाथ में क्या था बताओ? व्याघ्र के हाथों में क्या था? व्याघ्र मतलब बाघ के हाथों में क्या था? स्वर्ण कंगन था ने, सोने का कंगन था, सुवर्ण कंगन, ऑप्शन नंबर सी। चलो हितोपदेश का अर्थ क्या होता है जी? हितोपदेश का अर्थ क्या होता है? हितोपदेश का अर्थ होता है हित का उपदेश, है ना, मिलके बन गया हित का उपदेश। देखिए हित का उपदेश को हमने क्या लिखा? हितोपदेश लिखा। आगे सवाल है, पथिक को किसने मारा? हम्म पथिक को किसने मारा? व्याघ्र ने मारा, खा भी लिया, यानी कि बाघ ने मारा। आगे पढ़ते हैं, पथिक कहाँ फंस गया था? बताइए, पथिक जो है कहाँ फंस गया था? कीचड़ में। कहाँ फंस गया था? कीचड़ में। आगे है, व्याघ्र पथिक कथा से क्या दुष्परिणाम प्रकट होता है? क्या दुष्परिणाम प्रकट होता है? लोभ, है ना, लोभ, ऑप्शन नंबर बी। आगे सवाल पढ़ते हैं, कौन लोभ से प्रभावित होता हुआ? बताइए, लोभ से कौन प्रभावित हुआ? पथिक, है ना, इसीलिए ऑप्शन हमारा ए सही आंसर हो जाएगा। ओके, बस कुछ सवाल और है, आप लोग हिम्मत मत खोए, है ना, पूरी पूरी वीडियो को देख लें आप लोग। कौन वंशहीन था? वंशहीन कौन था प्यारे? वंशहीन कौन था? व्याघ्र, यानी कि बाघ कौन था? वंशहीन था। आगे है, क्रिया किसके बिना भाव भार स्वरूप हो जाता है? क्रिया जो है किसके बिना? ज्ञान के बिना जो है भाव स्वरूप हो जाता है। आगे दोस्तों नंबर सवाल देखिए, दानशील कौन था? बताओ, दानशील, दान देने वाला, हाँ व्याघ्र, ऑप्शन हमारा क्या होगा? ए बिल्कुल सही आंसर होगा। आगे व्याघ्र पथिक कथा किस ग्रंथ से लिया गया, यानी कि किस कहां से संकलित है ये बताना है। तो हितोपदेश, है ना, हितोपदेश से संकलित है, लिया गया।
दुराचारी कौन था, है ना जी, बताइए इसका आंसर क्या होगा? वेरी गुड, हाँ जी, ऑप्शन नंबर हमारा डी। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग, सभी लोग जो है सभी का आंसर सही सही दे रहे होंगे, बिकॉज आपने बहुत अच्छे तरीके से तैयारी कर रखी है। ओके, किस जीव का, किस जीव पर विश्वास नहीं करना चाहिए, बताइए किस जीव पर विश्वास नहीं करना चाहिए? हाँ तो हिंसक, हाँ जी हिंसक, इस पर जो है विश्वास नहीं करनी चाहिए। आगे वृद्ध व्याघ्र यानी कि बूढ़ा बाघ बोला जाए, क्या देना चाहता था, बताओ क्या देना चाहता था, क्या देना चाहता था? सुवर्ण कंडम, सुवर्ण कर्ण क्या है, कड़कन, ऑप्शन नंबर हमारा बी होगा। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। लोभ मनुष्य को कहाँ ले जाता है? लोभ जो है मनुष्य को विनाश की ओर ले जाता है ना। जो जब लोभ करते हैं, कोई लालच करता है, तो समझो वो जो है विनाश की ओर आगे बढ़ रहा है। ओके चलिए आगे देखिए सवाल, कर्णस्य दानवीरता क्या है? कर्णस्य दानवीरता जो बोला गया है, कर्णस्य दानवीरता जो है वो कहाँ से लिया गया, कहाँ से संकलित है? पुराण से है या कर्णभार से है? हाँ जी वेरी गुड, क्या करेंगे इसका आंसर? बहुत खूब जी बिल्कुल, आप लोगों ने जो आंसर दे रखा है ना, मुझे कमेंट करेंगे आप लोग, आपकी वीडियो, ये वीडियो कैसी लगी, मजा आया कि नहीं, आपसे इसमें, इसमें से बहुत सारा सवाल देखने को मिलेगा प्यारे। ओके क्या होगा इसका आंसर? वेरी गुड, कर्णभार, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, महंत क्या है, महत्रा, महत्रा भिक्षा याचे, सॉरी डियर अगर मैं गलती पढ़ रहा हूँ तो ठीक है ना, बिकॉज मुझे उतने अच्छे तरीके से संस्कृत पढ़ने नहीं आता है। ओके, और अगर कोई क्वेश्चन में गलत हो रहा होगा तो नीचे कमेंट करना, इसके लिए मैं पहले सॉरी बोल देता हूँ, बिकॉज मेरे पास जो भी आंसर है मैं बता रहा हूँ, और मेरे ख्याल से जो भी मेरे पास आंसर है वो बिल्कुल सही है। फिर भी अगर मैं भी सवाल गलत होता तो नीचे कमेंट अपना जरूर कीजिएगा। ओके, जो सही वो कमेंट कीजिएगा, गलत है तो मुझे सही बताइए कि इसका क्या आंसर होगा। मे बी हो सकता है मे बी इतना सारा सवाल में एक सवाल गलती निकल जाए। ओके चलिए, तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा option number A. Okay option number A. चलो आगे बढ़ते हैं। सूर्यपुत्र कौन था जी? कौन था सूर्यपुत्र? तो ये जो कर्ण था, ऑप्शन यानी कि सूर्यपुत्र यानी सूर्य का पुत्र कौन था? कर्ण था। आगे है, भास के कितने नाटक हैं? भास के कितने नाटक हैं? तो तेरह, ऑप्शन नंबर बी। चलो आगे देखते हैं, कर्ण किसके पक्ष में से युद्ध लड़ रहा था? कर्ण जो है किसके पक्ष से युद्ध लड़, लड़ रहा था? कौरव, कौरव के पक्ष से जो है युद्ध लड़ रहा था। ब्राह्मण रूप में कौन प्रवेश किया? बताओ, ब्राह्मण रूप में कौन प्रवेश किया? इंद्र, है ना। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दानवीर कौन था प्यारे? दानवीर कौन था? तो दानवीर जो है कर्ण था। कौन था? कर्ण था। आगे बढ़ते हैं, कर्ण किस देश का राजा था जी? कर्ण किस देश का राजा था? अंग, है ना, अंग। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर, यानी कि क्या बोलते हैं, महाजन पद का नाम है अंग, मगध। ओके, कर्ण किसका पुत्र था? है ना, कर्ण किसका पुत्र था? कुंती का, ठीक है ना। कर्ण किसका पुत्र था? कुंती का। चलिए आगे, भिक्षक किस वेश में आया? किस वेश में आया था भिक्षक? भिखारी के रूप में। तो भिक्षक तो होता ही भिखारी। ओके, ऑप्शन देखिए, कर्णभार नाटक किसकी रचना है? ये इसके लिखने वाले कौन है? भास। ऑप्शन हमारा ए सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, समय परिवर्तन के साथ साथ कौन नष्ट हो जाता है? कौन नष्ट हो जाता है? शिक्षा। समय, सॉरी शिक्षा, हाँ, समय परिवर्तन के बाद जो है कौन नष्ट हो जाता है? इसका तो मुझे आंसर में कंफ्यूज हो रहा हूं मैं। धन, धन तो नष्ट हो ही जाता है, शिक्षा कभी तो समय परिवर्तन के साथ साथ नष्ट, शिक्षा तो नष्ट नहीं होता, हमेशा चलते रहता शिक्षा। भिक्षा, मेरे ख्याल से धन होना चाहिए इसका आंसर। तुम लोग मुझे कमेंट करो इसका 217 का क्या आंसर होगा। मेरे पास आंसर है लेकिन हमको डाउट लग रहा है इसमें। आगे बढ़ते हैं, अर्जुन किसके पक्ष से युद्ध लड़ रहा था बताओ? अर्जुन जो है किसके पक्ष से युद्ध लड़ रहा था? पांडव के पक्ष से युद्ध लड़ रहा था। ओके, कर्ण कवच और कुंडल किसको दिया गया? कर्ण कवच और कुंडल जो है इंद्र को दिया गया। किसको दिया गया? इंद्र को दिया गया। आगे है कवच और कुंडल किसके पास था? है ना जी, कवच और कुंडल जो है वो कर्ण के पास था। किसके पास था? कर्ण के पास था। आगे है यहाँ पे कर्ण ने कवच इच्छा प्रकट की क्या की क्या देने की कंडलन देने के पूर्व अंततः। ओके, बताइए यहाँ पे कर्ण ने कवच कंडल देने के पूर्व अंततः क्या देने की इच्छा की? अच्छा, यहाँ पे इच्छा की, यहाँ पे कुछ और हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे कुछ छुप रहा, ठीक है ना। यहाँ पे सवाल है कर्ण ने कवच कंडलन देने के पूर्व, यहाँ पे सवाल उलट गया है। ओके, कर्ण ने, देखिए कर्ण ने कवच कंडलन देने के पूर्व अंततः क्या इच्छा प्रकट, क्या देने की इच्छा प्रकट की? ओके, तो इसका आंसर होगा अपना सिर, ऑप्शन डी। आगे कर्ण के कवच कुंडल की क्या विशेषता थी? बताइए क्या विशेषता थी? इसकी विशेषता थी उसे भेदा नहीं जा सकता था। ओके, आगे ना दात्यम ना दात्यम, या किसने कहा था? किसने कहा था? सल, सल, शल्य ने कहा, शल्य, शल्य ने। आगे है सवाल कर्णस्य दान वीरता पाठ के लेखक कौन है? बताइए कर्णस्य दान, दान वीरता पाठ के लेखक कौन है? कौन इसके लेखक हो जाएंगे? वेरी गुड, होगा ऑप्शन नंबर क्या होगा? ए, भास। ऑप्शन ए बिल्कुल हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे सवाल देखिए, आगे सवाल क्या बोलता है? आ, विश्व शांति पाठ में किस वातावरण का चित्रण किया गया? किस वातावरण का चित्रण किया गया? विश्व शांति पाठ में जो है किस वातावरण का चित्रण किया गया? तो क्या इसका आंसर होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अशांति ना, क्या हो जाएगा? अशांति। ओके, ऑप्शन ए। आगे सवाल है, देशों के बीच झगड़ों को शांत करने के लिए कौन संस्था है? कौन संस्था है? कौन है? संयुक्त राष्ट्र, आपको पता है संयुक्त राष्ट्र संघ अमेरिका, है ना, ऑप्शन बी। आगे है, दुख का विषय क्या है? क्या दुख का विषय क्या है? तो भाई साहब सार्वभौमिक अशांति, जो सार्वभौमिक अशांति है वही जो है दुख का विषय बना हुआ है। सहिष्णुता कौन पैदा करता है बताओ? द्वेष, है ना, लालच जिसको बोलते हैं, है ना, ऑप्शन हमारा लालच, घमंड, मतलब आप अपने आप को खुद अपना कहना, इस तरह से द्वेष हो जाना। ओके, अशांति मानवता का क्या कर रही है बताओ? क्या कर रही है? अशांति जो मानव का विकास, विनाश कर रही है, विनाश कर रही है, बर्बाद कर रही है। ओके, आगे, किसके बिना ज्ञान भार स्वरूप है? किसके बिना? तो व्यवहार के बिना ज्ञान भार स्वरूप है। क्रिया के बिना क्या भार है? बताओ, क्रिया के बिना क्या भार है? तो क्रिया के बिना ज्ञान है ना जी, ज्ञान जो है भार है, ऑप्शन नंबर डी। चलो आगे बढ़ते हैं। विश्व शांति का कौन काल माना, विश्व शांति का कौन काल माना जा सकता है? विश्व शांति का कौन, कौन काल, कौन काल माना जा सकता है? सूर्य, सूर्योदय, ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। बैर को कौन बढ़ाता है? बैर मतलब होता है दुश्मनी जी। बैर जो है ना, बैर का मतलब खाने वाला बैर नहीं, दुश्मनी बोलते ना, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है, हिंदू सीता हमारा। तो बैर मतलब दुश्मनी कौन बढ़ाता है? स्वार्थ। जब आप स्वार्थ हो जाएंगे तो दुश्मनी बढ़ेगा, बैर बढ़ेगा। मानवता के विनाश का भय किससे है? बताओ, मानवता के विनाश का भय किससे है? अस्त्र से है। ओके, शस्त्र, अस्त्र, शस्त्र दोनों हो जाएगा ना, अस्त्र शस्त्र, ओके, अस्त्र शस्त्र दोनों हो जाएगा, ऑप्शन हमारा सी सही आंसर होगा। ओके, आगे अनेक, अनेक राज्यों में परस्पर क्या चल रहे हैं? अनेक राज्यों में परस्पर क्या चल रहे हैं? शीत युद्ध। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। शीत युद्ध बोलते हैं मुंह से लड़ाई करना, मतलब मारपीट नहीं, छुरी चाकू ने तलवार नहीं चलाना, बंदूक मुंह से, मतलब मुंह से मारा मारी करना, मुंह से बोला बोली करना, ये बोलेगा ऐसा वर्ड तो वो बोलेगा, मतलब मुंह से लड़ाई, मुंह की लड़ाई, शीत युद्ध। क्या बलपूर्वक नि-, निवारणीय है? बताओ क्या होगा? स्वार्थ प्रदेश। देखिए जी, स्वार्थ प्रदेशा, ऑप्शन नंबर डी। ओके, आगे अशांति के कारण कितने हैं? अशांति के कितने कारण हैं? अशांति के दो कारण हैं। आगे है भारतीय दर्शन का मूल तत्व किसे माना जाता है जी? भारतीय दर्शन का मूल तत्व जो है, हाँ, शांति को जो है मूल तत्व तत्व माना जाता है। अशांति नगर सागर के तटों के बीच कौन स्थित है? अशांति सागर के तटों के बीच जो है संसारा, ऑप्शन नंबर डी। आगे है उदार चरित्र वाले क्या मानते हैं जी? उदार चरित्र वाले क्या मानते हैं? वेरी गुड, तो फटाफट आंसर दीजिए, उदार चरित्र वाले क्या मानते हैं? क्या मानते हैं? वैसु वैद कुटुम्बकम, ऑप्शन क्या होगा? हाँ जी, ऑप्शन हमारा सी वाला बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत, भारतवर्ष में किसकी महती पर, पर, परंपरा सुनी जाती है? हम्म, किसकी? क्या होगा? शास्त्र, है ना। ऑप्शन नंबर हमारा क्या होगा? सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। वर्ग में कौन प्रवेश करता है? वर्ग में कौन प्रवेश करता है? शिक्षक। शिक्षक जो है वर्ग में प्रवेश करता है। आगे, किसके छह अंग हैं? किसके छह अंग हैं बताइए? तो वेद के छह अंग हैं। ओके, सॉरी, वेद के तो पांच ही अंग है ना, वेद का तो चार अंग होता है। मेरे को गलत लग रहा है ये वाला ऑप्शन, ठीक है ना। मैंने पढ़ा वेद के चार ही अंग होता है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो मेरे पास इसका पता नहीं चला, इसका तुम लोग आंसर कमेंट करना दो सौ चवालीस का, ठीक है ना। वेद के तो छह वेद है नहीं फिलहाल, मुझे, मेरे पास आंसर है लेकिन मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ, मुझे कमेंट करिएगा आप लोग। ओके, छात्र किसका अभिवादन करते हैं बताइए? छात्र जो किसका अभिवादन करते हैं? शिक्षक का।
ऑप्शन नंबर ए। चलो आगे बढ़ते हैं। शास्त्रकारा पाठ किस शैली में है? किस शैली में है? प्रश्नोत्तरी शैली में, ऑप्शन सी। हाँ ठीक है, प्रश्नोत्तर शैली में। किसका व्याकरण प्रसिद्ध है? बताओ किसका व्याकरण प्रसिद्ध है? पाणिनि, पाणिनि का व्याकरण प्रसिद्ध है। ओके आगे बढ़ते हैं। ज्ञान का शासक कौन होता है? बताओ जी, ज्ञान का शासक कौन होता है? शास्त्र, ऑप्शन ए। आगे सवाल देखिए क्या बोलता है, मनुष्य को कर्तव्य और अकर्तव्य का बोध कौन कराता है? कर्तव्य और अकर्तव्य का बोध जो है शास्त्र कहलाता है, कराता है। ओके ऑप्शन ए। वेदांत कितने, वेदांत कितने होता है? वेदांत के कितने अंग होते हैं? मतलब वेदांत जो है छह होते हैं, ऑप्शन बी। आगे है उच्चारण क्रिया का कौन बोध कराता है? बताओ, उच्चारण क्रिया का शिक्षा कौन बोध कराता है? शिक्षा कराता है। ओके आगे सवाल यहाँ पे क्या बोलता है, निर, निरुक्त, निरुक्त के रचयिता कौन है? यास्क, ऑप्शन यास हो जाएगा, यास, सॉरी यास क्या होगा, डी वाला होगा। ओके यास्क। छंद के रचयिता कौन है? लास्ट चल रहा है चैप्टर लास्ट को रहा। छंद के रचयिता कौन, लिखने वाले कौन है? छंद के रचयिता हाँ पिड्डल, ऑप्शन नंबर सी। आगे है ज्योतिष के रचयिता कौन है? बताइए, ज्योतिष के रचयिता कौन है? Lagdhar, option number C. Next यहाँ पे कर्मकांड के रचनाकार कौन है? कर्मकांड के रचनाकार कौन है? गौतम, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, सांख्य दर्शन के संस्थापक कौन है? सांख्य दर्शन है ना, कपिल, सांख्य दर्शन। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। योग दर्शन के संस्थापक कौन है? योग दर्शन तो पतंजलि हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? पतंजलि, बी वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं। न्याय दर्शन के संस्थापक कौन? देखिए दर्शन सब याद कर लीजिएगा। न्याय दर्शन जो है वो गौतम है ना। समझ आ रहा है एक एक, एक करके। वैशेषिक दर्शन के संस्थापक कौन है? वैशेषिक दर्शन के संस्थापक कनाद। तो एक लाइन से चारों मैंने बता दिया है ना, कपिल हो गया, पतंजलि हो गया, गौतम हो गया। मीमांसा दर्शन के संस्था, मीमांसा दर्शन एक आ गया है ना, तो जैमिनी। मीमांसा दर्शन के संस्थापक कौन है? जैमिनी। वेदांत, अब देखो वेदांत दर्शन के संस्थापक कौन है? वेदांत दर्शन के संस्थापक बदर नारायण। कौन है? बदरा, बदरायन, बदरायन, बदरायन। कृषि विज्ञान को किसने लिखा? चलिए सवाल आखिर हो रहा, पराशर ने। कृषि विज्ञान को किसने लिखा? पराशर ने लिखा। आर्य क्या है? आर्यभट्टी, आर्य, आर्यभट्टियनामा के रचनाकार कौन है? तो आर्यभट्टियनामा के रचनाकार खुद आर्यभट्ट ही है, ऑप्शन डी। आगे सवाल आ रहा है, हाँ, विरहन, विरहन संहिता के रचनाकार कौन है? विरहन संहिता के रचनाकार कौन है? वराह मिहिर। कौन है? वराह मिहिर। आगे बढ़ते हैं। मनुष्य को सांसारिक विषयों की आसक्ति या व्यक्ति का उपदेश देता है, उसे क्या कहते हैं प्यारे? उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं शास्त्र कहते हैं। क्या कहते हैं? शास्त्र कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। चरक संहिता क्या है?
बताइए, चरक संहिता क्या है? ये आखिरी सवाल है। आयुर्वेद शास्त्र क्या है? आयुर्वेद शास्त्र। तो यहाँ पे टोटल मैंने दो सौ छियासठ, देखिए मैं फिर से आपको बताता हूँ, जो मैंने क्वेश्चन कंफ्यूजन में डाला है, मुझे जो कंफ्यूज हो रहा था मैं बता, दो क्वेश्चन में कंफ्यूज हो रहा था, बाकी सवाल मैंने बताया आंसर मेरी तरफ से लगभग सही है, लेकिन अगर आपको लगता है कि मैंने गलत आंसर बताया तो इसके लिए सॉरी, लेकिन आप नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा कि इसका आंसर क्या होगा। ओके ओके, फिलहाल वीडियो क्लास करें, कैसे लगी आपको आज की क्लास? तो मुझे उम्मीद है इससे बहुत सा सवाल आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। Okay, that's all, thank you everyone. दोस्तों को शेयर जरूर करना प्यारे, ताकि उसको भी इसका फायदा हो जाए। Okay okay, bye, best of luck. मेरी, मेरा आशीर्वाद, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हमेशा रहेगा। Okay, bye.